असलाम अलेकूम और वालकम टू फैमिस किचिन आजकर इस सर्दियों के मौसम में बहुती फ्रेश मूली और पालक आई वी है तो मैंने सोचा कि क्यों ने इसकी भी एक मज़ेदार सी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कीजाए कि किस स्टाइल से ये सबसी हमारे घर में बनती है और हमारे घर में इसको बहुत शौक से भी खाया जाता है और सबसे मज़ेगी बात ये है कि ये बहुत ही इसली एंड क्विकली बन जाती है और साथ सा टेस्टी भी बहुत होती है और जो लोग सबसी शौक से नहीं भी खाते हैं उनको भी ये सबसी बहुत पसंद आएगी तो चलिए फिर जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते है तो यहाँ पर यह मैंने आदा किलो पालक लिया है और इसको मैंने इस तरह से चौप कर लिया है तो यह पतीरी में डालेंगे और आदा किलो ही मैंने मुली ली थी पत्तों के साथ तो पत्तों को मैंने बारीक बारीक इस तरह से चौप कर लिया है यह हम इसमें डालेंगे और मुली को मैंने इस तरह से गोलगोल कट कर लिया था आप लोग जिस तरह से भी चाहें इसको कट करके डाल सकते हैं और अब हम इसमें इतना पानी एट करेंगे कि जितना इसमें रिक्वाइड होगा तो तकरीबन चार से पांच ग्लास पानी इसमें गए है और इसको हम हाई फ्लेम पर रखेंगे कि जब तक इसमें उबाला आजाए हमें इसको सिर्फ चार से पांच उबाल देने हैं और इसमें अभी हमें नमक वगएर भी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें जस्ट इसको अभी बॉयल करना है ताके जो मूली का कच्छा पने और जो तेजी है वो खतम हो जाए क्योंकि अक्सर लोग मूली की तेजी की वज़ा से इसको नहीं खाते है फ्रक्वस यहां हम इसको बॉयल के लिए और इसके बाद पकाएंगे तो इसके बहुत एक अच्छा सा फ्लेवर आए गा तो बस अभी अमूरी पालक बॉयल हो चुकी है हम इसको छान लेंगे और उसकी बाद हम इसको ठंदा करके इस तरह से नेचोड लेंगे इसका पानी हमें अच्छी तरह से रिचोड के निकालना है और अब हम इसका मज़िदार से एक मसालर रेडी करेंगी उसके लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ओइल ले लिया है और यह चार से पांच क्लोफ कार्लिक के लिए इसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है तो यह इसमें डालूँगी और यह 6-7 हरी मिर्चों को मैंने इस तरह से कट कर लिया है तो यह मैं इसमें डालूँगी आप लोग अपने टेस्ट के मताबिक कम्या ज्यादा कर सकते हैं हरी मिर्चों को इन दोनों चीजों को हम जोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे और अब इसमें मैं ऐट करीज़ों तूटी स्पुन नमक आप लोग टूटेस्ट ऐट करिएगा वन टी स्पुन इसमें हलदी ऐट करेंगे और हाफ टेबल स्पुнов जितना इसमें धर्या पौडर एट करीऊ हम अच्छे से भून लेंगे और फ्लेम को हम मीडियम टू लो ही रखेंगे ज्यादा आई फ्लेम पर हम इसको नहीं भूनेंगे वर्णना मसाला हमारा नीचे लगने लग जाएगा और इसको हमें बहुत अच्छे से भूनना है क्योंकि जितना अच्छा भूना हुआ हमारा मस मसाला होगा उतनी ही फ्लेवरफुल हमारी सबसी बनेगी तो बस मसाला हमारा यहां पर भून चुका है और अब हम इसमें मूली पालक करेंगे जो हमने बॉल करके रखा था और इसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे तकरीवन 2-3 मिनट के लिए मसाले में इसको भ करके रखेंगे तक्रीवन 15-20 मिनट के लिए ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा वाटर होगा वह भी निकल जाए और मसाले के साथ हमारा यह मूली पालक पग पी जाए तो तक्रीवन 20 मिनट हो चुके हैं और हमारे यह मूली पालक के बुचिया बिल्कुल रेडी है तो बस अब हम इसको डिश आउट करते हैं तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करिएगा है मिश्योर कि यह सबको पसंद आएगी और अगर आपको यह वीडियो पसंद रिखी मिले। झ्युक्ष्राइब हम अभरा हमारे नहां कर दो हैं पसंद आपको ऑन कि यहां इसको मिले। झev. झाल